ये है एक हजार रुपे और आज में इसे खर्च करने वाला हूँ गरिमा जी के मेकप पर मेरा मेकप बहुत महेंगा आता है हजार में तो मेरा नेम पिंट भी नहीं आता है तो फिर चलो एक काम करते हैं से स्ट्रीट फूट पर खर्च करते हैं गुड आइडिया अब मुझे बताओ कि आप मुझे मुझे मुंबई में रोल दिलवा सकते हैं हाँ हाँ of course कौन सा वला चाहिए वेज की नॉन वेज अब चलिए भाई मुंबई के स्ट्रीट फूड का टूर करना है तो हाड कोर मुंबईकर से बेटर बताओ इस वीडियो के लिए और कौन हो सकता है इसलिए मैं आपको इंट्रड्यूस करवाना चाहता हूँ आपको पता है कि कोई इंट्रड़क्शन की जरुवरत नहीं करिमा जी मैं फिर बीना जनता के लिए एक बहुत जरुरी सवाल लोगों ने बहुत बोला है मैं नहीं पूछ रहा कि आपकी उमर क्या है यडिकियों से उमर नहीं पूछी जाती है चलिए पहली लोकेशन पर चले यस यस अफकोर्स देखो स्ट्रीट फूड में हजार उपे खर्च करना ना कोई बहुत आसान काम नहीं होता है इसलिए आज के चैलेंज में मैं इसे ऐसी जगह पे लेकर जाओंगी जहां पे इसलेबरिटीज खाना खाते है और वो खाना काफी एक्सपेंसव होता है चलेगा, पैसे है मारे पास, लेकर गोड़ा है So guys this is the first location जहां पे घरीमजी में को लेकर आई है जुहू में एक जगह है शर्मा चाट बंडार, घरीमजी, क्या है, प्रॉड़ी क्या है, प्रॉड़ी क्या है बहुत ही इंट्रिस्टिंग स्टोरी है आयूश बिकर यह जगह जो है ना, first of all, इसके ओनर 40 साल से चाट किला र यह जो, क्योंकि आज की वीडियो में हमारा अमिझ जी का फेवरेट होना क्राइटीरिय नहींई है, ना, गरीमा जी का फेवरेट होले है श्क्राइटीयवश नै ना ना , अला पानीपूरी मतलब एक सेग है चालेंज हो गया आपके लेजे जालेंज लो न आप अच्छा पूज़ प्लेट कितने की है पानीपूरी की शिलेबटी सो खिलाते हम अंकल थीक है अच्छिड लो में से आप अफ बेफ एक अच्छिशे के अच्छिश कि मेल में में तो आपसे मिलके धनने हो वाज अच्छिवा इसी मात पर चीर बिदार इंच्छिश अपरे तर नियुक्त पादिशून के अपने अपने बने रहे हैं और चीज में आपको पहली इस जा अगया नहीं कर बने वाला है और बने रहे हैं कि और जिए जा रहे हैं और कुछ कहारें हैं यहां से चलिए ना प्लीज आईए मेन्वाल कमें सिक्षिन में आप भी उत्रस्क्राइब कि जुहू में शर्मा चार्ट बंडार आपने कभी ट्राय करा और आपको कैसा लगा है यह है मुंबई की सबसे पॉपिलर चार्ट आइटम इच इस कॉल्ड सेव पूरी इसलिए ट्राय करते है वैसे दिल्ली फूद या मुंबई फूद यार दिल्ली के खाने के आगे किसी की नहीं चलती है इसलिए मैं मुंबई पे दिल्ली स्टाइल फूद ढूद लेती हूँ अच्छा दूने को कॉम्बिनेशन अगें वेरी फ्लेवर फूल चाट में इसलिए चातकारा आटा है यार को ब्रॉट्स भी है यहीं पर और को दो यह लिए यहां पर दिली का मत्रा होता है, तो यह प्षोले नहीं है, पुटाटो पुट्टो तो, आप समच सकते हुपा, मैं अपसे पूछना चाहता हूं, मुम्में किने सालों से रहे हुआ है, बहुत सालों हो गया है, यह मजिशो है, किने सालों हो और बच्पन का कोई फेवरिट फ तो हम आज खा रहे हैं चले, लेस्ट आज त्राय दो आया मसा वंबे में क्या बोलता है कर बहुत बड़ी अरुटा है वहाँ बाप एक नमबर एक नमबर वाँ वा, या बाद कर लाद है लौटे। इस लेकिस बिला ट्रेणिग करेंगे हैारा है यार यार श्हुत अधिया आपको मेरे लाकश मैं आपको यूर। आपको मेरे अपनलगी है कर तो आमिर को अलोग मेरे यूरुटर ना लोग कुछ और है जो इससे जादा मज़ा दो ला पाएगा आज कॉस आप जुहू की लोकल सिलेब्रिटी के साथ है लोकल सिलेब्रिटी गरिमा जी डिश तो बहुत देशी है पर चक्कर का है पैसे है हजार उते तो कितने खर्चों है ये भी बता दो देखो मुझा लगता है 200-300 के बीच में उड़ा दिया है यहाँ पर एक पहली पही चलो आओ पेमें करते है एक और चीज इसमें खाने के साथ साथ मैं आपको कुछ और इंट्रस्टिंग बाते पर पताने वाला हूँ हमारी फेवरेट गरिमा जी के बारे में तो आगे शलते हैं और पाते करते हैं गरिमाजी, I would like to know about something कि आप आप अक्टिंग फील्ड में कैसे आए अक्टिंग फील्ड में अपनी चोल की वज़े से हाई आई यहाँ कि मझे बच्पन से एक्टिंग का बहुत शॉग था, एक्टिंग का कीड़ा था and I was a journalist and then I was doing a corporate job but मेरा मन नहीं मान रहा था, मैंने बुला, one life है, यहीं पर सब कुछ करना है, तो मलाल नहीं रहना चाहिए किसी चीज का so that's how I just took that plunge and I jumped into the big vast ocean of acting अगर आपने नहीं देखा तो तारक में तक उल्टा शुष्मा में, she has played a role उसमें Dilip जी तो मेरे फेवरिट है, the housing person, कैसे हैं वो, बहुत-बहुत मस्त इंसान है वो and a great actor जितनी हमारी next location भी आगए है, तो let's go there भाई, आहां की भी देल्स की है, बहुत famous है, आप देखो ना कितने बच्चे है और मैं दो एक pattern देखना हूं, मुंबाई में जहां college है, वड़ापाव अला है और वो मशूर है अशोक वड़ापाव, किर्थी college, मिथिभाई और अननल So grilled वड़ापाव हमारे बास आगया है, this looks very delicious 100 पे का हमारा पड़ा है, तो मतलब हमारा budget अभी गया है 4500 500 पे हैं यार, हमारे पास अभी tension की कोई जुरत नहीं है, तो दुखने में तो बहुत सुन्दर लग रहा है खा की बताओ कैसा है मैं आपसे एक और वरतलाप करना चाहता हूं कि आप Bollywood industry में रहे हो, आप उसके अंदर भी रहे हो, आपने भाहर से उसको देखा है So casting couch का इस जो concept है, क्या है रियल है? Of course मैंने इतना बड़ा podcast बनाया गाहिस उसके उपर Casting couch does exist and I think that's the dark reality of the entertainment industry और दूसी चीज मेरे को पूछने है कि आप मेरे को देखो, लंबा चोड़ा जवान, क्या बॉलिवुड इंडुस्ट्री में मेरे कितना चांस है Oh my god, जाओ धके खाओ थोड़ा auditions दो Acting करने के लिए Acting आने चाहिए पहले Acting भी सीख लेंगे यार Face cut होना चाहिए बहुत बर्या face cut है हमारे आयूश जी का थोड़ा I know, I know, I know RIP हो के आओ अगली बार वो चलेगा लेकिन पहले इस पर फोकस करते है क्योंकि उसमें अभी ताइम है यार पहले वड़ा पाव पे कॉंस्ट्रेट करते है क्योंकि आगया I love this grilled vada pav Oh bro क्या बोलती है पबलिक मासका, मासका एक दम बिन्दाफ जगाफ इसके बाद और कुछ है इस टॉक में बढ़िया इसके बाद हम तुम्हें Seasonal Fruits के राजा या भिर रानी दोनों में से किसी एक चीज़ की ड्रिंक पुलाने वाली हो Again, that's like Your favorite? Eternal favorite कुछ भी हो, Garima Ji की फेवरेट पनी चाहिए Makkan, Makkan जुतना यहां पर असे जादा चर यह ज़ते हैं, next location Garima Ji, अगली location पे तो हम जा रहे हैं पर ना acting वाली बात को मैं give up नहीं कर पायो आप मुझे बताओ कि आप मुझे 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 में रोल दिल्वा सकते हैं हाँ, हाँ, of course कौन सा वाला चाहिए? Wedge की non-wedge? आप मुझे एक बात बदाएए कि आपकी डाइट किस तरीकी की है आप like morning में क्या खाते हो फिर ट्रैने के लिए स्ट्रीट फूद में कितनी ही बारी खाते है स्ट्रीट फूद में जब विडियो बनाने चाहते हूं सब तभी तभी खाते हूं बागी time मुझे home-cooked food बहुत पसंद है and you know as you age, as you grow up तो अपना खयाल रखना और जादा important हो जाता है सुबह उठके अच्छा healthy खाना खाओ बोडी को protein दो बोडी में muscles वो सबसे strong होनी चाहिए और जो fat का content है बोडी में वो कम होना चाहिए Dinner is very light, very very light राहत का जो खायावा होता है वो digest करना सबसे difficult होता है हमारे lifestyle के हिसाब से तो राहित में अगर chicken biryani और तंदूरी चिकन और मसाला मुर्गोतो सब दिखाई देगा ठीके हम ध्यान रखेंगे जितने अगल लोकेशन हमारी आई गई है वहाँ चलते है This is the third and last destination of our day जगा का नाम है Amar Juice Center और Garima जी ने इसा बताया कि Strawberry Juice बेचते है Yes Milkshake है जिसको Juice के नाम से बेच रहे है This is a strawberry juice जो कि आपको Amar Juice Center के अलावा और कढ़ी नहीं मिलेगा मेरा दिमाग से रागया है सुनके Strawberry Juice आँ देख रहे हैं क्या वाला है देखे guys this is how a juice looks लेकिन मैं juice प्यूँ ना उससे बेले मैं आपसे कुछ बोलना जाता हूं क्योंकि इसके बाद वीडियो पी पता नहीं कब खतम हो जाए अभी तक मेरी YouTube की जरनी में मैंने अगर इससे बहुत सारा सीखा है अभी जाता जाएगा आप तो यार मेरा बजेटी एक्स्वाइड करा रहे हैं इससे पीते है फिर पे करूंगा हो चाला आए जिंदगी के मजे की नहीं आए या अच्छा लगा बट अगर सचसे बोचे तो नोट बाद इंपरिस इससरी नहीं राज मत अखिए यारा आप नराज मत हो यार आप नराज में इन Ethan 10 बट इसस दो प्योड फूर में जब भी सीजन आता नो स्ट्रॉबड़िय का यह तभी बन सकता है लेकिन इसके साथ में बोलना हो तो कि आज यार मुझे परस्नली बहुत मजा आया आपके साथ पूरा एक्स्प्लॉर करके, चीजे देखे, ट्राय करके. मुझे भी बहुत मज़ा आया, Actually, you know, I really admire Aayush की energy. मुझे लोग बोलते हैं, मैं क्यामरा क्या होगी? आपके साथ बाट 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 करने लगती हूँ, बाट भाई, इसको देखो, His energy is infectious, His knowledge about food is awesome, India's best food critic, India's best food critic, और बिल्कुल मेरी इतना, इसने हर चीज पे genuine reaction दिया, which I really like. बागी मैं एक चीज बूलने जाओंगा, कि Mumbai का street food यार, बाट हों किरह कि đó, मैं ने के अब पसक्तॄं जवारे हूं। मैं आ विग ने था लागत कर दो Allah, मैं आ तुम्हेसे थाओं थाव जाओं, बहुत अमेजिंग व्लॉक्स हम इन से सीखते हैं तो आप समझ सकते हो कि इनका चानल कैसा होगा अब एक सवाल मैं पता है क्या करना चाहूंगा कि आप यार किस किस सेलेब्रिटी से मिले हो